नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम बात करेंगे gynecomastia के बारे में। gynecomastia यानी कि एनलार्ज मेल्स में ब्रेस्ट होना, जिन्हें हम मेल बूब्स के नाम से भी जानते हैं। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। यूजुअली जो यंग मेल्स हैं उनमें ये हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण से puberty के टाइम में देखने को मिलता है, यानी कि लगभग 12 साल के 16 साल के बीच में जब वो सेक्सुअली मैच्योर हो रहे होते हैं, उस टाइम में एक या दो ब्रेस्ट की एनलार्जमेंट देखने को मिल सकती है। इसके अलावा न्यू बॉर्न बेबीज़ में भी कई बार मैटरनल हार्मोन्स के ज़्यादा होने की वजह से भी ब्रेस्ट एनलार्जमेंट देखी जाती है। इसके बाद जो एल्डरली मेल्स हैं उनमें कई कारणों से ये एनलार्जमेंट हो सकती है, जैसे कि लीवर का फेल होना, अल्कोहल की ज़्यादा लेना, बहुत सारी दवाइयाँ, किडनी की प्रॉब्लम, बहुत सारे हार्मोनल इम्बैलेंस या ट्यूमर्स की वजह से ऐसा हो सकता है। लेकिन बहुत सारे पेशेंट्स में बिना किसी कारण के भी देखने को मिलता है, स्पेशली वो लोग जिनका वेट नॉर्मल से ज़्यादा है, सो ओबेसिटी के साथ भी gynecomastia की प्रॉब्लम होने की संभावना है। जो ब्रेस्ट में सिर्फ फैट ज़्यादा है उसे हम gynecomastia नहीं मान सकते। ब्रेस्ट का टिश्यू भी ज़्यादा हो तभी उसे gynecomastia के फॉर्म में माना जाता है। इसके Symptoms क्या-क्या हो सकते हैं? तो सबसे पहले तो ब्रेस्ट का साइज़ जो है मेल्स में वो नॉर्मल से ज़्यादा बड़ा दिखता है, उनकी सेंसिटिविटी ज़्यादा हो सकती है, उनमें Pain हो सकती है, स्पेशली निपल एरिया में Pain ज़्यादा हो सकती है, और जैसे ही clothe उसे टच करता है तो पेशेंट को नॉर्मल से ज़्यादा सेंसेशन फील हो सकती है। तो अगर आपको ऐसा कोई सिम्टम है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और क्या ये वाकई gynecomastia है ये दिखवाना चाहिए और उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहिए। इसके ट्रीटमेंट कई फॉर्म्स में हो सकते हैं। अगर कोई अंडरलाइंग कॉज है, जैसे कि कोई मेडिसिन की वजह से ये हो रहा है या कोई और डिजीज़ के कारण ये मैनिफेस्ट हो रहा है, तो हम उस प्राइमरी कॉज को रिमूव कर देंगे, उस दवाई को बंद कर देंगे या वो बीमारी को ठीक कर लेंगे, तो उससे भी ये ठीक हो सकता है। अगर ये सब करने के बाद भी ये ठीक नहीं हो रहा है तो इसके लिए एक सिंपल सर्जरी की जा सकती है, जैसे कि लाइपोसक्शन एंड मैस्टेक्टमी। लाइपोसक्शन का मतलब है कि बहुत ही छोटे चीरे से हम ब्रेस्ट के अंदर एक्सेसिव फैट को रिमूव कर सकते हैं। अगर फैट ही मेजर कंटेंट है तो लाइपोसक्शन से ही ये निकाला जा सकता है, लेकिन बहुत बार ब्रेस्ट का जो टिश्यू है वो भी बड़ा रहता है। इस एक्सेसिव ब्रेस्ट टिश्यू को निकालने के लिए हम निपल के अराउंड जो डार्क एरिया, जिसे एरियोला के नाम से जानते हैं, उसके और नॉर्मल स्किन के बीच में जो लाइन रहती है उसके अराउंड एक सर्कुलर इंसिजन देकर उसे ब्रेस्ट टिश्यू को निकाल देते हैं। ये सेमी सर्कुलर इंसिजन जो इस एरिया में लगता है, बाद में इसका निशान ना बराबर ही रहता है और ये बताना भी मुश्किल होता है कि यहाँ पर कोई इंसिजन आया था। लाइपोसक्शन और ये छोटा सा ब्रेस्ट मास का एक्सीजन यूजुअली कंबाइन किए जाते हैं और इसके रिजल्ट्स ज़्यादातर लोगों में बहुत अच्छे रहते हैं। इसके बाद एक आपको कंप्रेशन ड्रेसिंग दी जाएगी, यानी कि इस एरिया को थोड़ा प्रेस करके रखा जाएगा ताकि इसकी हीलिंग अच्छी हो।
और धीरे धीरे जैसे एक से दो महीने के बीच में ये ब्रेस्ट अपनी नॉर्मल शेप में आ जाते हैं। इन एक दो महीने में कोई बहुत ज़्यादा रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप सेम डे इवनिंग से ही अपनी नॉर्मल एक्टिविटी कर सकते हैं। सिर्फ एक्सेसिव हैवी एक्टिविटी को अवॉइड किया जाता है, जैसे कि चेस्ट की जिमिंग करना या और कोई हैवी काम करना। आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि ये प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं है, इसका इलाज काफ़ी सिंपल है और आप एक डॉक्टर को विज़िट करके इससे निजात पा पाएंगे। Thank you.